Mumbai समेत पूरे देश भर में करवा चौथ का त्यौहार धूमधाम से मनाया जा रहा है। मैं इस वक्त मौजूद हूं मुंबई के सायन इलाके में और काफ़ी लंबे इंतजार के बाद मुंबई में भी चांद का दीदार हो गया है। आप देखिए कि यहाँ पर टेरेस पर इस वक्त कई जो हैं वो व्रती मौजूद हैं और लंबे समय से चांद का इंतज़ार हो रहा था। चूँकि बादल जो है वो इस वक्त आसमान में आपको दिखाई दे रहे होंगे तो चांद जो है वो दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन अब जब चांद साफ तौर पे दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर जो पत्नियां हैं उन्होंने अपने व्रत को तोड़ा है और चांद के दीदार के बाद इस वक्त पूरे विधि विधान से यहाँ पर पूजा की गई है और पति का चेहरा देखा गया है छलनी से। उसके बाद यहाँ पर आप देखिए कि किस तरीके से एक एक कर जो पत्नियां हैं उन्होंने अपने व्रत को तोड़ा है। मैडम, एक आप ये कहिए कि बहुत लंबा इंतजार इस वक्त इस साल चांद ने करवा दिया आप लोगों को।
बहुत लंबा वेट किए हम लोग, उसके बाद चाँद निकले।
ठीक है, आप क्या कहेंगे कि आज करवा चौथ का त्यौहार है, पत्नियां जो है लंबी उम्र के लिए ये त्यौहार करती हैं, व्रत करती हैं, इस दिन का आपके लिए क्या मायना है?
नहीं नहीं, बहुत मायने रहता है कि जैसे पूरा दिन हमारे लिए निर्जला व्रत रखे रहते हैं तो हम भी एक्साइटेड रहते हैं कि वो हमारा उनका व्रत टूटे, हम भी उनको कुछ खिलाएं जिससे उनको भी खुशी मिले पूरे दिन की।
लेकिन भाई साहब देखिए, बहुत लंबा इंतजार हो गया, देश के अलग अलग हिस्सों में करीबन आठ नौ बजे के आसपास चांद दिख गया था, मुंबई में काफी लेट हुआ इस बार।
नहीं नहीं, काफ़ी सात बजे से ही लोग शुरू हैं कि अब चांद निकलेगा, अब चांद निकलेगा, करते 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 इंतजार करते टेरेस पे आए, देख रहे हैं कि अब आएगा। हल्का सा चांद देखना शुरू हुआ तो सब एक्साइटेड हैं कि चलो जल्दी जल्दी पूजा करते हैं, व्रत तोड़ते हैं। खूब काफ़ी अच्छा था सारा कुछ।
ठीक है, आ, मेरे साथ कुछ यहाँ पे दूसरी महिलाएं भी हैं, उनसे भी बात करेंगे। मैडम, आ, आपने अभी जो है वो पूजा किया है, व्रत तोड़ा है अपना, करवा चौथ का व्रत है, आ, इस व्रत का आपके जीवन में क्या मायने है ये बताएं।
हमारे लिए बहुत बड़ा मायने रखता है क्योंकि ये व्रत हम अपने पतियों के लिए रहते हैं, तो हमारे पति हमारे लिए सबसे बहुत बड़े महत्वपूर्ण होते हैं, तो इसलिए हमारे लिए बहुत मायने रखता है ये व्रत।
चांद ने आज काफी लंबा इंतजार करवा दिया आप लोगों को।
बहुत बहुत प्यास भी लग रही थी, हम लोग ने नीचे से बहुत देखने का कोशिश किया, दिख ही नहीं रहे थे, फिर हम लोग ऊपर आए फिर दिखे।
ठीक है भाई साहब, आप चूंकि अपनी जो आपकी पत्नी है उन्होंने व्रत रखा है, इस समर्पण भाव को आप किस तरीके से देखते हैं?
वो उनका एफर्ट ही मतलब it is a commendable in in itself, so I would appreciate for for the having a fast for the entire day, it is itself is a commendable for her. So I don't have any comment for right now.
तो देखिए यहाँ पर जो लोग हैं वो एक एक कर अब चांद का दीदार करते हुए व्रत तोड़ रहे हैं और यही कह रहे हैं कि चांद ने इस बार जो है वो लंबा इंतजार करा दिया। अब देखिए कि किस तरीके से जो पत्नी है वो व्रत तोड़कर पति का आशीर्वाद ले रही हैं। मैडम, आप जो हैं काफी लंबे समय से मैं देख रहा था कि बैठी हुई थी और इस हट पे अड़ी हुई थी कि, कि जब तक चांद दिखेगा नहीं तब तक आप उपवास तोड़ेंगे नहीं।
जी।
हाँ, हम लोग तो अड़े हुए थे, जब तक चाँद नहीं दिखेगा तब तक हम लोग मतलब उपवास नहीं तोड़ेंगे कि दिन भर से उपवास रखें तो उसका तो कुछ फल मिलनी चाहिए।
चांद ने लंबा इंतजार करा दिया।
जी, बहुत इंतजार करा।
मैं भी उपवास रखा था, सुबह से मैं भी उपवास किया हूँ। मैंने अपनी पत्नी के लिए उपवास किया हूँ। सुबह से कुछ एक जल ग्रहण नहीं किया हूँ, अभी जाके जल ग्रहण करूँगा और मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि हमारे जीवन साथी अच्छे से सुखी शांति चले।
उपवास तो तोड़वा दीजिए।
तो उस पास ही तो तोड़वा रहा हूँ, और क्या है देखो।
ठीक है, तो ये देखिए लोग जो हैं वो काफ़ी लंबा इंतज़ार जो है इनको करना पड़ा, लेकिन खुश हैं कि अब जो है वो चांद का दीदार हो गया है और चांद के दीदार के बाद अब जो व्रती हैं उन्होंने अपना व्रत तोड़ा है। और करीब ये कहा गया कि इस बार बारह से पंद्रह घंटे का ये निर्जला व्रत था, जो कि महिलाएं अपने पति के लंबे स्वास्थ्य के लिए और लंबी उम्र के लिए रखा करती हैं। और काफ़ी लंबे इंतज़ार के बाद जब अब चांद का दीदार हुआ है तो महिलाओं ने व्रत तोड़कर जो है वो अन्न और जल ग्रहण किया है। कैमरामैन इरफान शेख के साथ कृष्णा ठाकुर, ABP news, Mumbai.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.